संसार के कोने-कोने में जाकर सारी सृष्टि को सुसमाचार सुनाओ। संत मारकुस का सुसमाचार अध्याय 16 पद संख्या 15। आज का शुभ संदेश। हे प्रभु, मैं सदा ही तेरी कृपा का गीत गाता रहूँगा। हे प्रभु, मैं सदा ही तेरी कृपा का गीत गाता रहूँगा। प्यारे विश्वासियों, आज माता कलीसिया संत मारकुस, जो सुसमाचार के लेखक थे, संत पौलुस के शिष्य थे, उनका स्मरण हम मनाते हैं। और आज हम इसका पर्व मनाते हुए हमें ये ज्ञात कराना है अपने आप के लिए, संत मारकुस प्रभु के शिष्य नहीं थे, प्रेरित नहीं थे। उन्होंने प्रभु के बारे में संत पौलुस से सुना, उसके बाद वे प्रभु के बारे में सुसमाचार लिखते हैं। वो एक अनोखा इंसान था जो उन्होंने सुना, उनको ग्रहण किया, उसके बाद उसको दूसरों तक पहुँचाने के लिए भी कोशिश किया। देखिएगा, आज का सुसमाचार में मुख्यतः तीन बातें हैं। सबसे पहले प्रभु यीशु शिष्यों को आदेश देते हैं। वो आदेश यह है, संसार के कोने-कोने में जाकर सारी सृष्टि को सुसमाचार सुनाओ। इसका मर्म क्या है, इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ यही है, हम प्रभु का वचन को सुने, उस वचन को ग्रहण करें, उस वचन के अनुसार चलें, तब उस वचन को दूसरों में पहुंचाएँ। शब्दों से नहीं प्रिय भाई तथा बहनों, आज के समाज में, आज के युग में हमारा जीवन के द्वारा, मेरा जीवन किस प्रकार का है, मैं प्रभु का वचन सुनता हूं, उस वचन के अनुसार मेरा जीवन है। प्रतिदिन दैनिक जीवन में जब मैं वचन सुनता हूं, कितना मैं लागू करने के लिए कोशिश करता हूं। यह हमें सबसे पहली बात मन में रखना है। दूसरी बात, प्रभु आज का सुसमाचार में दूसरा उल्लेख ये करते हैं, विश्वास की शक्ति, क्योंकि वो एक सर्वोपरि मानी जाती है। विश्वास एक हथियार ऐसा है जो कमजोर अन-, व्यक्ति को अंदर से शक्ति या ऊर्जा देती है। जो कम काम नामुमकिन है वह मुमकिन करता है। इब्राहिम को देखिएगा, विश्वास के द्वारा ही सब कुछ वो अनुभव करते हैं। अंत में उनको ही विश्वास के पिता कहलाया जाता है। प्रिय विश्वासियों, हम भाई बहनों के लिए जो प्रभु में बपतिस्मा ग्रहण किए उन सबको विश्वासी कहते हैं। क्यों? क्योंकि हम प्रभु का वचन को सुनते हुए उन पर चलते हैं। तीसरी बात, प्रभु का स्वर्गारोहण। सब कुछ बताने के बाद, शिष्यों को समझाने के बाद प्रभु वहां से स्वर्ग पर आरोहित होते हैं। आज हम भी विश्वास करें, क्योंकि प्रभु ईश्वर के दाहिने विराजमान है। स्वयं प्रभु कहते हैं, जहां दो या तीन मेरे नाम में एकत्रित होते हैं, मैं वहां पे उपस्थित हूं। संत मारकुस, जिन्होंने प्रभु का वचन दूसरों से सुना और अपने में नहीं रखा, सबको पहुंचा दिया। हम भी जब प्रभु का वचन को सुनते हैं, जब प्रभु का वचन को ग्रहण करते हैं, कोशिश करें मेरे प्रिय भाई और बहनों, मेरे शब्दों में कुछ बदलाव लाना, व्यवहार में कुछ बदलाव लाना, दूसरों की ओर अच्छा व्यवहार करना और प्रभु का आस्था में, उनकी आशीष में अपना जीवन बिताना। आमीन।